वे ह्लो फ्रेंड्स, भहुत से बार हमारे दिमाग में कॉष्चन आता है कि अगर मेरे को Glen Weissman करनी है तो चाहिए LIC में करो, या PPF में करो, या और किसी टूल में करो जिससे मुझे इंशूरंथ भी मिले, जिससे मुझे फैमिली को सेकरिटी भी मिले जिससे मेरे जो मेरे को मिलने वाला रिटन है वो भी अच्छा मिले तो यह सारी चीजे सोचने के बाद सबसे पहले जो कंपेरेजन मन में आता है कि PPF और LIC में बहतरिन क्या है तो यहाँ पे सीधा चार या पाच basic points के ओपर मैं आपको एकदम आसानी से समझाने वाला हूँ कि अगर आप की direction क्या है उस तरीके से आपको कौन सा plan लेना है सबसे पहले PPFA जो है एक दिर्ग काली क्रूनी योजना है जिससे अधिकांश सेवा निरुत निगुमा के लिए पसंद किया जाता है याने कि जो long term याने कि 15, 20, 25 साल रखने के बाद जो returns मिलते है उसमें से अगर आप जो corpus करेat करना चाहते हो तो उसके लिए PPFA लेकिन LIC एक ऐसी चीज है जिसके तुरू जो भी life में आपकी unprecedented जो भी चीजे है जो आपने कभी सोची नहीं होगी और अगर ऐसे कोई चीज होती है तो उसके बाद आपकी जो family है उसको protection मिल जाए इसके लिए LIC बहुत important है तो सबसे पहले बात यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपको returns चाहिए या आपको family की security चाहिए और उसी साब से आपको आगे चलना है दूसरी बात है यहाँ पर PPF में आपको कोई भी insurance या death benefit extra नहीं मिलता है जैसे कि LIC में आपने जो भी death benefit मिलता है आपको जो भी बाकी सारे benefits है जो अगर आप किसी कारण और state होती तो आपको मिलता है उसके बाद PPF में जो है independent of market है उसमें around 7 से लेके 8% के returns बहुत पिछले बहुत सालों से मिल रहे है और LIC का जो है यहाँ पर market के उपर dependent है और 4 से 5% के बीच में यहाँ पर average returns है अगर market नीचे जा रहा है तो उससे कम हो सकते उपर जा रहा है तो उससे ज्यादा हो सकते लेकि बाद है LIC में आपको जो भी आपने premium decide किया है वो आपको हर महिने quarterly yearly half yearly जिस तरीके से भी आपने decide किया है और जितने amount decide किया है और जितने साल के लिए decide किया है उस सारे उसी समय आपको pay करने होते लेकिन PPF में इसी कोई चीज नहीं आप minimum 500 रुपे से लेके maximum 500 रुपे से ले dependent है यहाँ पे कोई भी आपके लिए issues नहीं है कि यही date पे आपको amount जहाँ PPF में डाली है तो यहाँ पे आपको fully flexibility है amount कब डालने है कहाँ पे invest करने किस समय करने कितनी करने है लेकिन LIC में आपके date के हिसाब से आपको चलना होगा उसके बाद है यहाँ पे liquidity तो PPF में जो है आप 5 साल के बाद कुछ amount जो है loan के उपर ले सकते हो साथ साल के बाद आपको कुछ amount जो है मिल जाती है 20% 30% of first 2-3 years investment तो वहाँ पे बहुत सारे rules है जिसके लिए मैंने already video बनाया है लेकिन यहाँ पे आप एक बात समझे लो कि 5 साल के बाद आपको उसमें से जो भी कुछ रक करने तो आप उसको तीन साल तक नहीं कर सकते लेकिन उसके बाद कर सकते उसके बाद आपको जो है amount मिल जाती है लेकिन यहाँ पे बड़ा drawback यह है कि आपको जो surrender value है बहुत ही कम मिलते है याने कि लगबग देखा जाए LIC का चार्ट तो पहले 3-4-5 साल में आप अगर आप उसको surrender करते हो तो 30% से लेकि 50% कि आपको surrender value मिलते है याने कि लगबग आपकी जो भी premium पे कि यह उसकी 50% आपका loss हो जाता है तो सारी चीज़े आप पहले चेक कर लो surrender करने से पहले आपको मिलने वाली रकम कितने percentage में है तो यहाँ पर यह सारे जो points से इसी साब से अकर करता है सबसे पहले यहाँ पर तीन point है एक है life coverage दूसरा है life coverage plus investment तीसरा है pure life coverage में देखा जाए तो आपको अगर सिर्फ आपके कुछ unprecedented चीज़े होने के बाद आपका family का अगर खयाल रखना है तो सबसे बहुतरिंद plan है term insurance plan तो आप सिर्फ life coverage के बारे में सोच रहे हो तो आपको LIC के जो plan है उसके लिए आपको जाना पड़ेगा तो LIC के around 30 से लेके 40 अलग plan से उसमें से आप एक चूज कर सकते हो और pure investment में अगर देखा जाए तो आप यहाँ पे PPF में या FD में या mutual funds में या SIP कर सकते हो तो यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हो कि PPF में जाना है तो आपको pure और pure investment और returns इसके बारे में सोचना है LIC में जाना है तो returns के बारे में ज्यादा नहीं सोचना है आपके family की security के लिए ज्यादा सोचना है इसके अलाव भी अब अगर आपके मन में कुछ doubts है तो आप नीचे comment box में comment करके पूछ